हाव रुफीक्स वान प्लस नोर्प एन वान हंड्रेट जीपिएस नोर्ट ट्रनिंग ओन प्रावलेम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा केस से आप जो है अपने वान प्ला से करके प्रावल्म सॉल्फ करना होगा यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वालाओं वीडियो के सारां तक बने रही है सारे सार अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा क देखें अपने GPS को ठीक है जब लोकेशन ओन करते तो आपका GPS ओन हो गया है ऐसा उपर में शो करेगा और यह जो है ब्लू कलर का हो जाएगा ठीक है तो कुछ इस तरह के से यह काम करते हैं तो जब GPS ओन होगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो जागा लेकिन अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो GPS को आप यहाँ पर बन कीजिए ऑन कीजिए और देखें ठीक है उसके बाद दोस्तों आप मोबाइल को भी रिश्टार्ट करके देख सकते हैं अगर इससे प्रॉब्लम सॉल् नियों रहा है तो आपको नेक्स्ट सॉलुशन पर जाना होगा ठीक है सबसे पहले आपको क्या करना है सेटिंग पर जाना है सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको स्कॉल डाउन करना होगा और यहाँ पर सिस्टेम पर क्लिक किजिए रिसेट आप्शन पर जाईए रिसेट वाइफाई मोबाइल एंड ब्लूटूट पर क्लिक करके रिसेट सेटिंग पर क्लिक कीजिए और अपना मोबाइल पासवोर्ट भर दीजिए मुबाइल पासवोर्ट भरने के बाद आपको बेक करना है उसके बाद दुबारा से चेक करके देखना है अगर प्रॉल्लम सोल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो चलिए दोस्तों एपस एन नोडिफिकिशन पर जाते हैं और यहाँ पर सी ओल एपस पर जाके चेक करते हैं पहले तो हम ट्रीटोस में क्लिक करेंगे शो सिस्टेम कर देंगे उसके बाद सर्च करेंगे ठीक है लोकेशन लो सी ए टी आई ओ एन लोकेशन तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोकेशन का ओप्शन आ चुका है तो लोकेशन सर्वेस पर हमें जाना है करने के वार आपको बेक करना है उसके बार location history आपको मिलेगा ठीक है LOCA location history तो उसमें जाए और इसको भी आप यहाँ पर चेक करती है ठीक है अपको बैक करना है कि उसके बार मोबाल बार को restart करके देखना है अगर प्रॉब्म साल्फ हो जाता है दो ठीक है अगर nda मते प्रॉब्लम सॉल्ट तो मुबाइल को शेफ मोट पे रिबूट करें उसके लिए पाउर बटन को प्रेस और एंड होल करना है पाउर ओफ के स्वीच को दो सेकेंड क्लिक किरके रखना है और ओके कर देना है इससे मोबाइल से मोड पर रिबूर हो जाएगा बाई एनी चांस इससे भी प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं हो रहा है तो जाए सेटिंग स्ट्रोल डाउन सिस्टेम और उसके बाद आपको यहाँ पर जाना है सिस्टेम अपडेट पर और सौफ है तो आपको सिस्टेम पर दुबारा से जाना है डेक अब हैं देड रिशेट प्रॉसेस आपको फॉलो कर लेना है आप यहाँ पर जाएए ईरेष औल डेटा पर और इरेष औल डेटा पर क्लिक करके mobile password वगरा भरके आपको simply erase कर देना है सारे डेटा erase करने के बार आप दुबारा से चेक करके देखे solve हो जाएगा आपका problem उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पसने होगा अगर वीडियो पसन आता है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकून को क्लिक करें अगर आपको ऑनलाइन पैसा का माना है तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेक आउट कर सकते हैं तो आज के लिए दोस्तों बस इतना है टेंक्स फूर वाचिंग